हिमाचल परदेश की राठभानी शिमला के अतिहासिक रिज मैदान पर इन दिनों राजे संग्राहल और भाशा एवं सांस्क्रिती विभाग की और से विशेश प्रदेशनी का आयोजन किया जा रहा है इस प्रदेशनी में कुलु शॉल चंबारुमाग की नौट शॉल और वुड़ क्राफ्ट के स्टॉल लगाए वे हैं इस सब के बीच यहां बुधिस्न को दर्शाने वाली थांका पेंटिंग हर किसी का ध्यान अपनी तरफ खीच रही है यहां एक ठांका पेंटिंग का काम एक लाख रुपिक है यहां एक ठांका पेंटिंग का धाम एक लाख रुपिक है अब कोई यह पेंटिंग खरीद सके या नहीं लेकिन इस पेंटिंग को देखने जरूर पहुंच रहे हैं शेहर भर में इस पेंटिंग के चर्चे है ठांका पेंटिंग को बेहत खास माना जाता है इस एक लाख रुपे की पेंटिंग के बॉर्डर पर 24 केरेट सोने का इस्तेमाल किया गया है इसके अलावा पेंटिंग बनाने में तिबबत से आने वाले स्टोन पाउडर भी योग में लाएगे हैं इस थांका पेंटिंग को बनाने में 11 दिन से ज्यादा का समय लगा है थांका पेंटिंग को बनाते वक्त बेहत बारिकी से काम किया जाता है इस पेंटिंग में जब भगवान बुद्ध का मुव बनाया जाता है तो पवित्रता का भी खास ध्याद रखा जाता है पेंटिंग स्टॉल चलाने वाले सोनम का कहना है कि शिमला के लोग काफी अच्छी पेंटिंग की खरीदारी कर रही है जैसे कोई बिस्नेस गरना चाहेंगे उसको ग्रीन तारा यूज़ का सकता है कोई खुशी गर्में सांधी पन के लिए कोई बुद्ध जी का यूज़ का सकता है कोई बीमार हो दो उसको मैडिसीन बुदा आने सारा अलग-अलग होता है इसप्तट उसको यहूद आने टिन थांन लाग-अलग तो चिन अर्यियों होता है बाकी मिला के और एक लाग तक बन जाता है बाकी अगर अलाइन में अगर जो शोर में बड़े-बड़े शोर में जाएंगे तो इसका डॉलर के इसाफ से होता है इसमें कमें तो आप बोलना ही से कितना अब दिन में कितना सेल हो जाता है कितना होता है उतो कस्मार के उबर डिफिन होता है कभी ज्यादा भी होता है कोई दिन में होता भी नहीं अर्वाकी मेनेत का बात करेंगी तो इसमें बहुत सारा मेनेत होता है कोई पेंडिंग में जैसे नर्मल वाला सो पेंडिंग चोटे वाला चार दिन से लेकर बड़े-ब रोज बनाता है दास से बारा गंडा तक खरस तो आपको एकी मैंगा वाला में अगर उगरेंगी तो इसमें रेल गोल हो ज़ाद है यूज होता है बाइकी 24 गारी गोल एंस्टा नियूस क्लें शिमला से चमाल शर्मा किल पो जिनला देमला का वी सबसे प्राई